जेट अर्चीवर ओवीवी फाइल फॉल्डर नोट वर्किंग नोट स्वाइंग हैं दोस्तों जेट अर्चीवर नोट वर्किंग एंडोस्तों जैसे आप लोग जेट अर्चीवर अपलिएसन को ओफन करने के लिए आते हो औभी फाइल फॉल्डर को चेक करने के लिए आते हैं आपको इस परकार की प्रॉब्लम है एक error है वो दोस्तों यहाँ पे देखने को मिल रहा है चोकि लिखा हुआ है एक sys h guys यहाँ पे dn8 तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे solve करना है जो आपकी औभी फाइल फॉल्डर ह वो आपका सो नहीं हो रहा है तो ऐसे में आप लोग बहुत ज्यादा परेसान हो आप लोग कंफ्यूज हो, आप लोग सोचते हो ये क्या प्रोब्लम है और इस प्रोब्लम को सोल किया जाए जाए कैसे तो इसे के उपर यहाँ पर मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ और आप सोई दोस्तों को बताऊंगा इस प्रॉब्लम को सोल कैसे करना है कैसे दोस्तों जेट अर्चिवर से आप लोग किसी भी ओभी फाइल फॉल्डर को सेट कर सकते हो एंड गाइस यहाँ पर बहुत आसानी से यूज कर सकते तो वीडियो आपके लिए काफी अधा हेलफुल होने वाला है आप लोग देख सकते हैं यह हुआ जेट अर्चिवर आप लोग यहसी इसको ओपन करने के लिए आते हो एंड्राइट फॉल्डर यूज करने के लिए आते हो इधर यह क्लिक करते हो बगेरा बगेरा आपको य आपको इस परकार की प्रॉब्लम देखने को दोस्तों यह चीज आपका बरकी नहीं करता है तो ऐसे में आप लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाते हो आप लोग सौंसते हो यह क्या चीज है आखर जेट अर्चिवर वर्क क्यों नहीं कर रहा है इस प्रॉब्लम को सौल किया जाए तो किया जाए कैसे आई थिंग अगर आज आप लोग यहां से एक न्यू फॉल्डर क्रेट कर भी लेते हो इस फॉल्डर में मान लोग पेस्ट कर भी देते हो तो आपको ओभी भी फाइल है वो आपको सो नहीं होती मतलब ओभी फाइल यहां पर देखने को म मिलती ही नहीं है अगर आप लोग एक new folder create कर लेते हों जी यहां दोस्तों अब आईए चानते हैं यह problem क्यों आ रही और इससे solve किया कैसे जाए उसी के बारे में जानकारी देने बारे सबसे पहले मेरे बाई लोग आपको आना है अपने मुवाईल fewण के screen तो मुवाईल फ़ून के screen पर आने के बाद में आपको जो jet archer application आप इसको पर प्रेस करना है और इसको म्मों काम करना है उससे हम आपको वही काम करणा में करना फिर उसके और आपके सामने इस प्रकार का इंटरफिस आएगा आप दोस्तों यहां पर क्या करना है दियान से मेरी बात को समझना है सबसे पहले जो आपका फाइल मेनेजर हो गया दोस्तों इसको चेक आउट करना है आपका इस्टोरीज है वो खाली होना चाहिए आपका इस्टोरीज है दोस्तों क कम से कम तीन से लेके चार जीवी रेम हैं जगह खाली होना चाहिए वह भी आईस यहां पे हमेशा के लिए फिर उसके बाद में आपको इधर किलिक करना है आपके सामने इस परकार का इंटर्फिस आएगा आपको क्या करना है दियान से समय आपको ऊपर के साड़ में नीचे आ किलिक करना है और यहाँ पी आपके सामने एक ऊगण नूटर्फिस आएगा अपडेट अणिस्टोन अपडेट आपको इसकी उपर करना है और इस और इस करना है आपके सामनी प्रकार का इंट्रस आएगा फिर आपको बापस आना है आपको इस फाइल्ट वाले folder पे खीकि खरना है इसके वी से नमिशन में आना है इसके उपर करना है इसको भी दोस्तों update and अनिस्टोर्ड करना है अब यहां पर दोस्तों जो आपका एक नॉर्मली सारा काम कम्प्लीट हो चुका है फिर आपको यहां से कट मारना है फाइल मनेजर के ओपर किलिक करना है यह फिन परमिशन में आना है यख information में आने के बाद में आपको यहांसे फॉस करना है दन करना है आपको फिले स्टोर ओपन करनें के बाद में आपके सामने خथार का औरटे बशन को जएक I do apologize अब जैसे दोस्तों आपका जीट अर्चीवर यह लाइप में परET रिखाओंगा यह फुले तरीके से डाउन्लोड होता है अब यहां पर काम सारा कंप्लीट हो चुका है अबी मैं आपको लइफ भूरूप दिखाओंगा दोस्तों यहां पर O keyword values Set करकि कहीं बंदे लोग बोलने हैं रिटalen 10 प्रोब्रम आ रहे हैं कहीं बंदे लोग बोलने रिटन 11 았습니다 प्रोब्लम आ रहे हैं कहीं बंडे लोगं बोलने रिटराइट 12 में अफिर 2013 में प्रोब्लम आ रहे हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको उफन करना है, आपको पर्मिसन को अलाव करना है, जैसे कि दोस्तों आप लोग देख चुकते हैं, पर्मिसन को अलाव करना है, ओके करना है, यह चीज बर्क करने लगा, ओभी फाइल है मेरी आचुकी, तो इस प्रकास से आपकी सारी प्रो हो जाएंगे ओके यहां पर वी फाइल आगे मीडिया फाइल सारा कुछ अनेवल हो चुका है सो उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मिलते हैं किसी ने उंट्रेस्टिंग वीडियो चाहत में तब तक लिए थैंक यू सो माच जै हिंचे भारत